कंप्यूटर साइंस की ब्रांच अच्छी नहीं है। सो मेजर डिफरेंस क्या है? एआई करूँगा तो मैं डेवलपमेंट फील्ड में जाऊँगा क्या? अगर सारा कंक्लूजन बता दूँ तो यार aids. हाय एवरीवन, कैसे हो सारे? यार आज कोई ऐसा व्लॉग नहीं होने वाला है सबसे पहले तो, क्योंकि यार आज का ये वीडियो का एक अलग ही मोटिव है। मुझे Instagram पर काफ़ी सारे डीएम्स आ रहे थे regarding my college review and also artificial intelligence and data science versus computer science and engineering, इसका क्या मेन डिफरेंस है ये सबको जानना है। और लगभग मेरे डीएम सारे ऐसे ही है। और दूसरा मेन कि सभी लोगों को कॉलेजेस के रिव्यू जानने हैं। तो यार इस वीडियो में हम मेजर डिफरेंस जानेंगे AIDS and computer science engineering और आपका कोई भी कंप्यूटर एंड बिजनेस या फिर कह लो, और मेरे कॉलेज का review Sharad institute of technology college of engineering, क्या आपको इस कॉलेज में लेना चाहिए, नहीं लेना चाहिए और क्यों नहीं लेना चाहिए, ये सब आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगा। इसलिए वीडियो एंड तक ज़रूर देखना और ये वीडियो सभी जेई एस्पिरेंट्स के साथ शेयर करना, सीईटी जेई एस्पिरेंट जो है आपके फ्रेंड्स उनके साथ शेयर ज़रूर करना, क्योंकि बहुत ही वैल्यूएबल इंफॉर्मेशन होने वाली है और बेसिकली आपके सारे डाउट्स लगभग क्लियर हो जाएंगे। सो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। सो, सबसे पहले artificial intelligence and data science versus computer science engineering और artificial intelligence and machine learning या फिर कौन से भी सब्जेक्ट्स हो, इनका मेजर डिफरेंस क्या है। सो, यार बेसिकली मैं सही बताऊँ, मैं भी artificial intelligence and data science में स्टडी कर रहा हूँ। Actually I am B Tech student in artificial intelligence and data science. So यार बेसिकली कोई डिफरेंस नहीं है सबसे पहले तो। और ऐसा नहीं कि कंप्यूटर साइंस की ब्रांच अच्छी नहीं है, मैं aids का स्टूडेंट हूँ इसलिए मैं बैड रिव्यूज़ दूंगा, ऐसा कुछ नहीं है। दोनों ब्रांच अपनी जगह सही है। सो मेजर डिफरेंस क्या है ये सबसे हम पहले समझते हैं। सो यार मेजर डिफरेंस यही होता है कि जो हमारी ब्रांच है एआई की, सो उसमें यार AI, machine learning, data visualisation, basically यार जो आज ट्रेंड में चल रहा है ना एआई, चैट जीपीटी, उन सब का नॉलेज होता है, डीप लर्निंग वगैरह ऐसे सब्जेक्ट्स होते हैं। और कंप्यूटर साइंस में भी आपको मिलेंगे बट इतने ज़्यादा नहीं मिलेंगे। कंप्यूटर साइंस में क्या होता है हमारे में और कंप्यूटर साइंस में मेजर डिफरेंस ये होता है कि थियरी ऑफ एटोनॉमिक कुछ तो ऐसा सब्जेक्ट होता है, गेट के लिए चलता है वो। सो वो वैसे एक दो तीन सब्जेक्ट्स नहीं होते। और ये मैं कॉन्फिडेंस के साथ क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि मेरा रूममेट भी एक्चुअली कंप्यूटर साइंस स्टूडेंट है और लगभग उसका और मेरा सिलेबस सेम है। 90% ऑफ the syllabus same है, 10% ज़्यादा ही है हमें, क्योंकि मतलब हमें एआई होता है, मशीन लर्निंग होता है, फिर डीप लर्निंग, न्यूरल नेटवर्क्स और एआई के बहुत सारे टॉपिक्स होते हैं। बट कंप्यूटर साइंस के जो सब्जेक्ट्स है, ऑपरेटिंग सिस्टम, डेटाबेस, सभी जो बेसिक सब्जेक्ट्स है, सभी सभी सब्जेक्ट्स हमारे ब्रांच में कवर होते हैं। तो यार देखा जाए तो यार कोई डिफरेंस नहीं है। बट यार आप मुझे पूछोगे अभी कि aids क्यों नहीं स्टूडेंट्स ले रहे, तो यार मैं बताऊँ तो जिसे पता है ना यार, वो सभी बच्चे aids ले रहे हैं, aids हो या AI and machine learning हो, क्योंकि यार फ्यूचर यही है। और दूसरी बात, मैं ऐसा नहीं कह रहा कि CS लिया है तो अभी CS को छोड़कर AI को ले लो। कंप्यूटर साइंस यार फाउंडेशन है, अगर फाउंडेशन ही अच्छा नहीं होगा तो AI कैसे करेंगे हम, AI कैसे सीखेंगे, इम्प्लीमेंट कैसे करेंगे। मतलब बेसिकली यार कंप्यूटर साइंस तो होता ही है हमारे ब्रांच में, उसकी पढ़ाई के बाद AI के सब्जेक्ट्स आते हैं जैसे कि मशीन लर्निंग, न्यूरल नेटवर्क्स या फिर डीप लर्निंग, मतलब थोड़े एडवांस सब्जेक्ट्स है ये। और ऐसा नहीं कि CS में ये पढ़ाई नहीं जाते, CS में भी होता है AI वगैरह, बट बेसिक से होता है। तो यार ये जो डिफरेंस हो रहा है ना, CS versus AI, CS versus AI and machine learning, CS versus AI and data science, तो यार इसका एक ही कंक्लूजन है कि 10% से या 15% से सिलेबस सिर्फ अलग होता है। अलग मतलब जो आपको थ्योरी सब्जेक्ट्स होते हैं जैसे कि थ्योरी ऑफ एटोनॉमी, वो वो गेट्स के एग्ज़ाम के लिए आते हैं और वो सब्जेक्ट्स हमारे ब्रांच में नहीं होते, बट उसका कोई यूज़ भी नहीं है, है इसका यूज़ बट गेट की प्रिपरेशन के लिए सिर्फ 2 या 3 सब्जेक्ट्स नहीं होते, बाकी हमारा और CS का सेम सिलेबस होता है और हमें ज़्यादा एक्स्ट्रा होते हैं जो कि AI होता है, मशीन लर्निंग होता है, डीप लर्निंग या फिर न्यूरल नेटवर्क्स और बहुत सारे आप का पोर्शन एक बार ऑनलाइन भी चेक कर सकते हो। और ये यार मैं जो कह रहा हूँ 10 या 15% का जो डिफरेंस है, ये मतलब मुझे कॉलेज वालों ने बताया था और ये सच है। आपको अगर कंफर्म करना है तो जिस कॉलेज में आप लेना चाहते हो AI कह लो या फिर जो भी नए सब्जेक्ट नए ब्रांचेस आए, computer science and business, computer science and cyber security, बहुत सारे ऐसे ब्रांचेस है। तो यार आप क्या करो, कॉलेज में जाओ या फिर कॉल करो फैकल्टी को और सिर्फ उनसे पूछो यार इनमें डिफरेंस क्या है कि CS computer science engineering versus AI, इनमें मेजर डिफरेंस क्या है। तो आपको जवाब यही मिलेगा कि कोई डिफरेंस नहीं है, सिर्फ 10% का डिफरेंस होता है जो कि ये सब्जेक्ट्स का होता है, जो मैंने बताया, एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ क्योंकि मेरा रूममेट भी कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग का था। और आप aids ले सकते हो क्योंकि AI यार फ्यूचर में बहुत मतलब आगे बढ़ने वाला है। अभी चैट जीपीटी आए तो मार्केट में यार कितना बवाल हो गया, आप देख सकते हो। आप अगर इंटरनेट पर टेक फील्ड में ज़्यादा से ज़्यादा स्क्रॉल कर रहे हो तो आपको पता होगा, अगर Instagram पर कुछ कर रहे होगे अलग स्क्रॉल तो नहीं पता होगा। सो बेसिकली यही है कि डिफरेंस कोई नहीं है, सिर्फ 10 टू 15% है। सो अभी यार दूसरे क्वेश्चन पर आते हैं कि आप में से कई बच्चों ने मुझे डीएम ये भी किया है कि आपका कॉलेज कैसा है। सो यार बेसिकली मैं मेरे कॉलेज का नाम बता देता हूँ। मेरा कॉलेज का नाम Sharad institute of technology college of engineering Ichalkaranji में है ये कॉलेज। और मैं एक बीटेक स्टूडेंट हूँ Artificial intelligence and data science में मैं कर रहा हूँ इंजीनियरिंग। सो यार बेसिकली आपको मैं मेरे कॉलेज का रिव्यू बता दूँ। सबसे पहले अगर तुम मेरे क्लासमेट हो ना तो कमेंट्स में ज़रूर बताना बच्चों को। सो, अभी मैं बता देता हूँ रिव्यू ऐसा है गाइज कि कॉलेज बेटर है, मतलब अच्छा है, ठीक है, बट अगर आपको परसेंटेज ज़्यादा हो, मतलब 80 से आगे हो या फिर 75 से भी आगे हो, तो यार आप के I T Kolhapur का ले सकते हो। के I T नहीं मिला तो आप दूसरा कॉलेज देख सकते हो, डी वाई पाटिल कस्बा बावड़ा, शरद भी अच्छा है, या फिर तात्या साहेब कोरे वारणा नगर, या फिर अन्ना डांगे, ये कई कॉलेज है। ये सिर्फ मतलब ये सभी बेटर है, बट आप अगर आपको अगर ट्राई करना है तो आप के I T भी ट्राई कर सकते हो। के I T मैं कहूँगा मेरे मतलब ऐसा कोई डिफरेंस नहीं होता है प्राइवेट कॉलेज में, बट स्टिल मुझे के I T थोड़ा अच्छा लगता है, इसलिए मैं के I T आपको कह रहा हूँ। मेरे कॉलेज से बेटर अगर आपको कोई मिल रहा है तो आप के I T ले सकते हो। डी के टी भी है, बट यार सभी एवरेज है। और मेन रीज़न मैं बेटर अच्छा ठीक ऐसा क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि एक्चुअली गांव में है कॉलेज, मतलब इचलकरंजी में, तो आपको ऐसा स्मार्ट सिटी जैसा कोई एक्सपीरियंस तो नहीं मिलने वाला, पहली बात तो। और दूसरी बात, थोड़ा सा स्ट्रिक्ट है हमारा कॉलेज, बस इतना ही है। नहीं तो कॉलेज में प्लेसमेंट्स भी एवरेज होते हैं। प्लेसमेंट्स की बात अगर आप कहें तो एवरेज होते हैं, उसका पार्ट मैं कवर करूँगा अभी आगे। सो प्लेसमेंट्स ठीक ठाक है, आप अगर स्किल स्टूडेंट हो तो आपकी प्लेसमेंट पक्की, नहीं तो यार आप अगर आईआईटी के स्टूडेंट भी हो तुम तो यार नहीं हो पाएगा। अगर तुम स्किल्स पे काम नहीं करोगे या फिर तुम कोडिंग अच्छा नहीं करते, एप्टीट्यूड नहीं सॉल्व कर पाते, तो यार नहीं हो सकता। आईआईटी के स्टूडेंट हो तो भी नहीं आपको प्लेसमेंट मिलेगी, ये अपने ऊपर होता है सबसे पहले तो। फिर अभी आते हैं प्लेसमेंट्स पे। सो यार प्लेसमेंट्स हमारे एवरेज ही होते हैं, मतलब 4 टू 3 लैक्स का मिनिमम पैकेज है, हाईएस्ट 10 तक गया था, बट आपको हाईएस्ट का मैं बता देता हूँ सिर्फ 1 या 2 स्टूडेंट्स को मिलता है, वो भी ऑफ कैंपस से ट्राई करते हैं। और मेन बात आपको मैं बताता हूँ कि एवरेज पैकेज है, बट कंपनी आती है हमारे कॉलेज में, बस आपको मतलब राउंड्स वगैरह क्लियर करने पड़ते हैं, एप्टीट्यूड राउंड, फिर कोडिंग राउंड, एच आर राउंड, ये सब अगर राउंड आप क्लियर करोगे तो ही आपको प्लेसमेंट मिलेगी। अगर मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, तुम आईआईटी के लड़के हो, अभी आईआईटी में सीख रहे हो, तो आईआईटी में अगर गूगल भी आई ना और तुम्हें कोई एप्टीट्यूड की एग्ज़ाम कह लो या फिर कोडिंग की एग्ज़ाम पास ही नहीं की, तो तुम्हारे यहाँ सिलेक्शन ही नहीं होगा। कौन से भी आईआईटी के किसी भी टॉप यूनिवर्सिटी में भी हो ना, तो अगर तुम स्किल्स में अच्छे हो, तुम्हें जो डेवलपमेंट में जो इंटरेस्ट है वो अच्छा है, कोडिंग अच्छी है, एप्टीट्यूड में क्लियर है, सभी कुछ अच्छा चल रहा है, तो यार तुम्हारी प्लेसमेंट्स पक्की है। हम यार करते क्या है पता है क्या, कौन सा भी कॉलेज का जो नाम है ना सर्च करते हैं, हमें अच्छा लगता है, और फिर पूछते हैं कि प्लेसमेंट्स है क्या, हमें प्लेसमेंट मिलेगी क्या? तो यार ये सवाल सबसे पहले तो पूछना बंद करो, क्योंकि आपके स्किल्स पर ही आपको मिलेगी प्लेसमेंट। हाँ मतलब ये ठीक है कि कंपनी आती है क्या, तो कंपनी तो हमारे कॉलेज में आती है, ठीक ठाक आती है कंपनी, एवरेज से आती है, बट हाईएस्ट पेइंग भी देती है, बट उसे स्किल्स भी चाहिए कंपनी को। अगर आपके अंदर स्किल्स नहीं है, कोडिंग स्किल्स नहीं है, एप्टीट्यूड का राउंड सबसे मेन होता है वो क्लियर नहीं हो पा रहा है, तो यार आप आगे ही कैसे जाओगे। सो ये मेन आप ध्यान में रखना, एवरेज है कॉलेज, बट अगर आपको 75% के आगे मार्क्स हो तो यार आप बेटर कॉलेज देख सकते हो। मतलब के I T तो मैंने कहा ही, आर I T भी है, आर I T और के I T ये दोनों मैं आपको सजेस्ट करूँगा ट्राई करने के लिए। सबसे पहले तो के I T कहूँगा, फिर यार हमारा भी डालो कॉलेज, कोई ऐसा नहीं है, बट एट द एंड आपको ये सब करना है, ये ध्यान में ज़रूर रखना। और यार मुझे Instagram पर अगर आपने फॉलो नहीं किया तो यार फॉलो कर लो ना, फॉलो कर लो, मैं वहाँ पर अपडेट्स दे दूँगा। अब ये कैप राउंड शुरू हो रहे हैं, मुझे पता ही है लेट वीडियो है मेरा, क्योंकि यार मैं अभी फाइनल ईयर स्टूडेंट हूँ और काफ़ी मतलब मेरे प्रोजेक्ट्स वगैरह सभी कुछ चल रहा है, सो वीडियो नहीं बना पा रहा। बट uh, कल एक क्लास दिन रह गया है मुझे पता है, तो आप ये अप्लाई कीजिए। एआई लेना चाहते हो ले लो एआई की, एआई ब्रांच अच्छी है, computer science and cyber security business वो भी अच्छी है। आप कॉलेज में सिर्फ पूछो, जिस कॉलेज में आपको चाहिए सिर्फ उस कॉलेज में जाओ, पूछो कि क्या कंपैरिजन करे कंप्यूटर के साथ तो कैसे, तो आपको जवाब यही मिलेगा टेन टू फिफ्टीन परसेंट का डिफरेंस है, पोर्शन सभी सेम आता है। तो यार बस आप ले लीजिए, कौन से भी मिले, IT में कौन से मिले तो आप ले लीजिए अगर आपको मार्क्स कम है तो। अगर आपको हाँ ऐसा है कि मुझे कंप्यूटर ही प्लेन चाहिए तो आप ले लीजिए कंप्यूटर भी, बट मार्क्स भी चाहिए उसके लिए। और मैं ऐसा कहूँगा कि यार ऐसा नहीं कि ब्रांच डिज़र्व करती है आपको जॉब देने में, आपकी स्किल्स एट द एंड बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है। और मेन बात तो यही कि आ, कुछ स्टूडेंट्स का एक और एक सवाल था कि एआई करूँगा तो मैं डेवलपमेंट फील्ड में जाऊँगा क्या? तो यार डेवलपमेंट फील्ड में जाऊँगा मतलब आपको कंप्यूटर साइंस तो पढ़ाएंगे ही, फिर आपको एक्स्ट्रा aids का वगैरह पोर्शन होगा, तो बेसिक तो आपका फाउंडेशन होगा ही, आपका पोर्शन कंप्यूटर साइंस और आपका सेम ही है, एआई का और कंप्यूटर साइंस का सेम ही पोर्शन है, तो आप डेवलपमेंट फील्ड में जा सकते हो ना। और डायरेक्टली aids के स्टूडेंट को भी डायरेक्टली डेटा एनालिस्ट का जॉब नहीं मिलता, स्टेप्स होते हैं, आपको पता चलेगा, आप इंटरनेट पे सर्च करो, या फिर आपको चाहिए इसके ऊपर वीडियो डेडिकेटेड तो कमेंट्स में बताओ। और अगर आपको कौन से भी डाउट्स आए और अगर कौन से अदर टॉपिक्स में वीडियो चाहते हो कॉलेज रिलेटेड, तो यार डेफिनेटली कमेंट आउट करो, क्योंकि आप कमेंट नहीं करते, डायरेक्ट डीएम में सब कर डीएम करते पहले तो प्रॉब्लम भी हो जाता है, सिली सिली मतलब प्रॉब्लम्स होते हैं, तो मैं एक एट द एंड वीडियो पे बता दूंगा। या फिर आपको अगर क्लियर ही करना है तो मुझे फॉलो कीजिए Instagram पर, मैं आपको ज़रूर रिप्लाई दूंगा।
एक्चुअली मेरे प्रोजेक्ट्स भी चल रहे हैं तो थोड़ा बिजी शेड्यूल है, बट ट्राई करूँगा मैं। आप कमेंट्स में सबसे पहले कीजिए, क्योंकि कमेंट में आपको कम्युनिटी जो होगी वो रिप्लाई ज़रूर करेगी। एंड यस, बस आपको एट द एंड में अगर सारा कंक्लूजन बता दूँ तो यार aids या फिर कौन सी भी ब्रांच हो, आईटी वगैरह सेम ही होती है, आप ले सकते हो। थोड़ा सा फ़र्क आता है जो मैंने बताया आपको दो तीन सब्जेक्ट्स बस, नहीं तो मेन जो कंपनी में सारे सब्जेक्ट पूछे जाते हैं, सारे सवाल जो पूछे जाते हैं वो सभी कवर होता है। एट the end आपको पढ़ाई करनी है और आपको जाना है। हम अभी आईआईटी में तो नहीं है, तो ऐसा नहीं कि हमें जॉब नहीं मिल सकती। हम गूगल में या माइक्रोसॉफ्ट में या इसी कंपनी में जा ही नहीं सकते। आप ऑफ कैंपस से जा सकते हो। और मैं काफ़ी ऐसे लोगों से मिला हूँ जो यार कॉलेज मतलब आपको नाम भी पता नहीं होगा और वो आज गूगल में माइक्रोसॉफ्ट में काम कर रहे हैं। तो कॉलेज आपका कभी डिसाइड नहीं करता आपका फ्यूचर एट द एंड आपको अगर नहीं मिला अच्छा कॉलेज तो, क्योंकि यार आ, कुछ बच्चों को ऐसा लगता है कि मुझे कॉलेज अच्छा नहीं मिला तो यार मेरी प्लेसमेंट्स नहीं होगी और मुझे एक्सपीरियंस भी अच्छा नहीं मिलेगा। हम आईआईटी एनआईटी क्यों जाते हैं यार? क्योंकि वहाँ पर सभी होशियार बच्चे आते हैं, कंपटीशन करने के लिए मिलता है और कुछ नई चीज़ें सीखने को मिलता है और एक्सपीरियंस करने के लिए मिलती है। और ऐसा नहीं कि आईआईटी नहीं हुआ तो यार फ्यूचर मतलब ख़राब, अभी कुछ नहीं होगा। ये ज़रूर ध्यान रखना कि आपकी स्किल्स आपको आगे ले जाएगी। बस हाँ, ये डिफरेंस है कि जो टॉप कंपनीज होती है गूगल माइक्रोसॉफ्ट, ये इस प्राइवेट कॉलेज में नहीं आती है, हमें ऑफ कैंपस के थ्रू जाना होता है। इसके बारे में अगर आप जानना चाहते हो तो इसके बारे में मैं डेडिकेटेड वीडियो बनाऊंगा, कैसे अप्लाई करते हैं, क्या होता है, क्या प्रोसेस होती है। आप कमेंट सिर्फ करिए मुझे, या, या फिर मुझे यार Instagram पर फॉलो कर लो, वहाँ पर मुझे बताओ, कमेंट भी कर सकते हो। And yes, at the end at the end एक पर्सनल मैसेज है मेरा, जो कि aman dhattarwal जो यूट्यूब चैनल है आपको पता ही होगा आप सभी बच्चों को। तो यार अ, अमन भैया आपको एक मैसेज की हैप्पी वेडिंग आपका मैंने अभी अभी वीडियो देखा तो यार काफ़ी अच्छा लगा देखकर। आप अगर वीडियो देख रहे होंगे तो ज़रूर रिप्लाई कीजिएगा। एंड बस यार अभी मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए see ya, have a good day. उसकी पढ़ाई के बाद एआई के सब्जेक्ट्स।